Hi, it's me Anu and welcome to my YouTube channel which is Anu's all in one. तो गाइज़ आज आप थंबनेल में बाहर देख के आएंगे कि आज मैं किस टॉपिक पे बात करने जा रही हूँ। तो जी हाँ, ये सबसे अहम टॉपिक है जो starmaker जिसने इंस्टॉल किया है उसके हर एक यूज़र के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है कि वो अपने singing को कैसे प्रूव करे, मतलब अपनी singing की value kaise badhaye starmaker में। तो शायद ये video कुछ बड़ा हो सकता है, बड़ा इसलिए हो सकता है, मतलब मैं इसको छोटा करने की कोशिश करूँगी, बट बड़ा इसलिए हो सकता है क्योंकि इसमें मैं अपने experience share करूँगी और जहाँ बात जब experience की आती है तो वो चीज़ फिर बात बहुत बड़ी हो जाती है। फिर भी मैं आपको छोट कुछ ही पॉइंट्स में आपको मैं ये बता सकती हूँ कि अगर आपको starmaker में अपनी singing की value करनी है, singing की value से ये मतलब नहीं है कि आपको ऑरेंज we tag मिल गया तो आपकी singing, singing के मतलब ठप्पा लग गया कि आपकी singing बहुत अच्छी है। We tag guys एक बस एक ये होता है कि हाँ कुछ लोगों को मिला हुआ, कुछ लोगों को नहीं मिला हुआ। तो मैं ये कहती हूँ कि उसके लिए परेशान मत होइए। अगर आप एक अच्छे सिंगर हैं तो आपके पास we tag है या नहीं है वो मैटर नहीं करता है। ऐसे मैंने कितने starmaker में सिंगर्स देखे हैं जिनके पास we tag नहीं है बट वो बेतहाशा अच्छा गाते हैं। तो कभी आप लोग टैग को लेके डीमोटिवेट मत होइएगा, उसमें कुछ भी नहीं रखा है, बस जिनके पास है उनको लगता है, जिनके पास नहीं है उनको लगता है नहीं है, बस और कुछ भी अंतर नहीं है सिंगर में। बाकी सिंगर सारे अच्छे हैं और जो बहुत अच्छे हैं, बहुत दिनों तक गाइज मुझे भी टैग नहीं मिला था थोड़ा, तो जब शुरू शुरू में नया नया क्रेज़ होता है, लेकिन फिर मैंने सोच लिया अपनी singing को हम टैग से प्रूफ नहीं करते हैं, अपनी singing को हमें अपनी singing से ही प्रूफ करना है। टैग लगने से हमारी singing ना तो प्रूफ होगी और टैग हट जाने से ना हमारी singing बेकार हो जाएगी अगर हम अच्छे सिंगर हैं तो। तो गाइज़ मैं आज आपको कुछ पॉइंट बताना चाहती हूँ कि किस तरह से हम अपनी singing की value बना सकते हैं starmaker में। मैं खुद का experience share कर रही हूँ। फर्स्ट पॉइंट, एक्टिवनेस। जिस किसी भी एप्लीकेशन में, कोई भी एप्लीकेशन हो, starmaker हो या कोई भी अदर प्लेटफॉर्म हो, अगर आप वहाँ पे जितने ज़्यादा एक्टिव होंगे उतना ज़्यादा वो एप्लीकेशन, वो प्लेटफॉर्म आपको ज़्यादा मतलब प्रमोट करता है। ये बात सच है। उसको इससे मतलब नहीं होता है कि आपकी छोटी आईडी है कि आपकी बड़ी आईडी है। अगर आप एक्टिव हो तो आपको वो एप्लीकेशन प्रमोशन प्रमोट करने लगती है, प्रमोशन आपको मिलने लगता है धीरे धीरे, किसी भी तरीके से आपको पता भी नहीं चलता है, बट आपकी धीरे धीरे उस प्लेटफॉर्म पे value बढ़ने लगती है। इस बात से आप लोग भी एग्री होंगे। तो सबसे पहला एक्टिव होइए। आप अगर starmaker पे हैं और आप अच्छे सिंगर्स में मतलब अपना आप नाम आ, कमाना चाहते हैं कि हाँ मैं अच्छा सिंगर हूँ, मेरे फॉलोअर्स खुद से बढ़ें, विदाउट we tag, without किसी, खुद से मैं अपने फॉलोअर्स को कैसे इंक्रीज़ करूँ, वो एक चीज़ होती है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको एक्टिव होना ज़रूरी है। अगर आपके पास बहुत टाइम है तो डेली एक सॉन्ग पोस्ट करिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो अल्टरनेट डे में कि कभी आपने हुक रिकॉर्डिंग बना दी, कभी आपने फुल सॉन्ग पोस्ट कर दिया सोलो, और कभी आपने कोलैब बना दिया। तो ये एक्टिवनेस बहुत ज़रूरी है। पहला पॉइंट इसका एक्टिवनेस है। दूसरा है, और एक्टिवनेस दूसरा है कि आप अगर आपके पास टाइम है तो आप लाइव करना स्टार्ट कीजिए। दूसरा और सबसे मजबूत पॉइंट है starmaker में फेम पाने का। ये मेरे खुद का एक्सपीरियंस है गाइस। जब मैं शुरू में starmaker में आई थी तो मेरे मुश्किल से कितने फॉलोअर्स होते हैं आप जानते हैं, न्यू यूज़र के कितने होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सौ होते हैं। तो जब मेरा किसी दिन मैं सुबह उठती थी ना, मेरा एक सौ एक भी हो जाता था या एक सौ दो भी हो जाता था तो मुझे खुशी होती थी। फिर मैं सोचती थी नहीं यार बहुत कम फॉलोअर्स हैं, मैं थोड़ा बहुत तो singing अच्छी कर लेती हूँ लेकिन मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, बहुत कम फॉलोअर्स हैं, और होना चाहिए, और कमेंट्स आने चाहिए, और लाइक्स आना चाहिए। ये मेरी नहीं, आप लोगों में से सबकी इच्छा होती है कि आपके गाने पे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स आएँ, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें लोग और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें। अगर आप वाकई अच्छे सिंगर हैं तो आपके बहुत ही रेयर होगा कि कोई बंदा बेकार हो वही आपके में उल्टा कमेंट कर जाए, नहीं तो आपको सब एक से एक कमेंट मिलते हैं जो कि हम लोग का प्रोत्साहन बढ़ाते हैं। इस बात से भी आप एग्री होगे। तो दूसरी चीज़ है लाइव करना शुरू करो। गाइस मैं जब नई नई आई थी तो मुझे कुछ नहीं पता था, मैं क्या करती थी कि मतलब मेरे लिए तो चार हज़ार फॉलोवर्स भी बहुत होते हैं। वाह उसके पास चार हज़ार फॉलोवर है यार, कितने सारे फॉलोवर है उसके पास, उसके पास दस हज़ार फॉलोवर हैं, कितने सारे फॉलोवर हैं। तो मैं क्या करती थी उन चार हज़ार दस हज़ार फॉलोवर्स वाले लोगों में जो अच्छे सिंगर्स हैं, ये नहीं कि फॉलोवर्स के पीछे भागती थी कि उनके दस हज़ार हैं तो उनसे चलो कोलैब ज्वाइन कर ले। तो अच्छे सिंगर, चार हज़ार फॉलोवर वाला भी अगर अच्छा सिंगर है तो मैं उसके साथ कोलैब ज्वाइन करती थी। फिर वो मेरे साथ कोलैब ज्वाइन करते थे। तो जब वो मेरे साथ कोलैब ज्वाइन करते थे, जब मैं उनके साथ करती थी तो जाहिर सी बात है उनको पसंद आता था, तो फिर वो मेरे साथ भी ज्वाइन करते थे। और जब वो मेरे साथ ज्वाइन करते थे तो उसका फ़ायदा हमें यहाँ मिलता था कि उनके जो फॉलोवर्स थे वो मेरे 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 को भी सुन लेते थे उन्हीं के बहाने, तो उनके फॉलोवर्स भी मुझे फॉलो करते थे। तो इस तरह से एक ये जो होता है चेन बन जाती है। तो आप अच्छे सिंगर, अगर आपकी छोटी आईडी है, कम फॉलोवर्स हैं, तो किसी ज़्यादा फॉलोवर्स और अच्छे सिंगर दोनों कॉम्बिनेशन हो जाए होना चाहिए, सिर्फ ज़्यादा फॉलोवर्स के साथ नहीं। नहीं तो आपको अगर वो बेकार गा रहा होगा ज़्यादा फॉलोवर्स वाला तो आप ज्वाइन भी करेंगे तो आपको कोई नहीं सुनने वाला, क्योंकि बेकार गाना कोई भी नहीं सुनना चाहता, ये ये कड़वा सत्य है, ठीक है। तो मतलब ज़्यादा फॉलोवर्स हों और अच्छा गाता हो उसके साथ ज्वाइन करना शुरू करो और साथ में अपने कोलैब बनाना शुरू करो। कोलैब बनाना शुरू करो तो उससे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा आपकी singing की value बढ़ती है, जितने ज़्यादा लोग ज्वाइन करते हैं। और, और अभी मैं मतलब ये आप मत कहना मेरे साथ तो कोई कोलैब ही ज्वाइन नहीं करता, उसका भी मैं सब बताऊंगी इस video में नहीं, बाद में बताऊंगी, लेकिन आप लोग अभी परेशान मत होइएगा। तो गाइज़ मतलब कोलैब ज्वाइन करने का मैंने एक video आपको बताया था कि वो सारे टिप्स अगर आप करेंगे तो ज़रूर ज्वाइन करेगा। ये शिकायत मत किया करिए लड़कियों को ज़्यादा ज्वाइन करते हैं लड़कों का नहीं करते। ये सब बातें अपने आप को सिर्फ अपने आप को सिर्फ तसल्ली देने वाली होती हैं। जो मेहनत नहीं करते वो ऐसा करते हैं। आप मेहनत करो, आप अच्छे सिंगर हो। मैंने कितने ऐसे लड़के देखे हैं जिनके छः छः सौ सात सौ सौ कोलैब ज्वाइन होते हैं, टॉप में कोलैब पड़े हैं उनके। क्या वो लड़के नहीं हैं? वो भी तो लड़के हैं। तो अगर आप लोग ऐसा करते हैं लड़कियों में ज़्यादा ज्वाइनिंग होती है, हमारे में तो होती नहीं है, तो आप इसको मत सोचो, इस बात को मत सोचो कि मतलब कि इस प्लेटफॉर्म में कमी है, प्लेटफॉर्म में कभी कमी नहीं होती गाइस, कमी अपने अंदर ढूंढनी होती है, उसको एक्सपीरियंस करो और उसको इम्प्रूव करो, तब आप वो हर चीज़ पा सकते हो जो आपको चाहिए होती है। दूसरा, मैं कहाँ पे थी कहाँ पहुँच गई, लाइव। लाइव से क्या होता है, हाँ तो मैं ये अपना एक्सपीरियंस बता रही थी कि जब मैं नई नई आई थी तो धीरे धीरे बढ़ रहे थे। फिर मैंने एक बंदे के साथ ज्वाइन करा था, मुझे याद नहीं कौन सा गाना, बट वो बहुत पॉपुलर हुआ था और अगले दिन मैंने सुबह देखा तो वो मेरा कोलैब में वन नंबर पे था, बेस्ट कोलैब में वन नंबर पे था। उसके बाद मेरे अगले दिन ही पाँच छः हज़ार फॉलोअर्स हो गए, एक अचानक से सौ फॉलोअर से पाँच छः हज़ार फॉलोअर हो गए। तो कब आपकी आपकी हार्डवर्क कब रंग ले आए आपको मालूम नहीं। तो गाइज़ उसके बाद क्या आया, उसके बाद ये लाइव सेक्शन आ गया। starmaker में लाइव सेक्शन तभी आया जब मैं वहाँ थी, पुरानी हूँ मैं काफ़ी, तो लाइव सेक्शन आ गया। लाइव सेक्शन में वहाँ सबको लाइव नहीं मिलता था उस टाइम। उस टाइम उसमें भी सिलेक्शन होता था, एक फॉर्म फिल किया जाता था, फिर starmaker देखता था ये लाइव करने लायक है, अच्छा परफॉर्मर है, अच्छा सिंगर है, तो ही उसको मतलब लाइव देते थे, अदरवाइज़ वो उसको लाइव नहीं देते थे। आजकल तो सब लोग लाइव कर लेते हैं, तो उस टाइम पर आजकल तो आप लोगों के लिए अच्छा है कि कोई भी लाइव स्टार्ट कर सकता अपना। तो उस टाइम पर क्या होता था कि सेलेक्टेड लोगों को मिलता था। तो जब मुझे मेरे में लाइव ऑप्शन आया था तो मैं बहुत खुश हुई थी, लाइव ऑप्शन मिल गया था जिस दिन। फिर उस दिन से मैंने क्या करा गाइस, मैंने लाइव करना चालू करा, डेली लाइव करना चालू करा। और आप यकीन मानोगे इतना ज़्यादा मतलब लाइव करने से आ, वो मिला है, इतनी वैल्यू बढ़ी है कि मतलब लोग आते थे कि इस टाइम पे आएंगी गाना गाएंगी, और लाइव आने से इतना ज़्यादा फॉलोवर्स इंक्रीज़ हुए, रियल फॉलोवर जो आपके लाइव पे आते हैं वो आपको फॉलो करते हैं, that means वो आपको सुन के फॉलो करते हैं, ठीक है। तो अभी मैं अभी भी आप लोग कहोगे कि मेरी लाइफ में कुछ आता नहीं, तो उसके लिए भी मैं आगे वीडियो बना दूँगी, इसके बाद जो मेरा वीडियो आएगा। बट अभी तो ज़्यादा मैं लाइफ के बारे में बात नहीं करने लगूँगी, नहीं तो और लंबा वीडियो हो जाएगा। तो मेरा दूसरा पॉइंट है कि आप लोग लाइव करना चालू करो, लाइव एक टाइम पे करो, लाइव करना चालू करो, उससे फॉलोअर्स बहुत इंक्रीज़ होते हैं, उससे आपकी फेस वैल्यू बढ़ती है। सबसे बड़ी बात, फेस वैल्यू बनती है आपकी starmaker में, और आपकी singing की जो value बनती है वो तो value बनती ही है। तो गाइज़ ये है। और तीसरा है कि आप लोग पार्टी रूम में जाना चालू करो, मतलब आठ दस पार्टी रूम ऐसे सेलेक्ट कर लो कि जहाँ पर आप एक हफ्ते में जाते ही रहो। जब जाते रहोगे तो वहाँ का वहाँ के लोग आपको जानने लगेंगे और कहेंगे कि हाँ ये बहुत अच्छा सिंगर है, ये बहुत अच्छा सिंगर है। आपको लीड लीड सिंगर, आपको एडमिन वगैरह बना दिया जाता है और आपकी धीरे धीरे जान पहचान बढ़ने लगती है। तो जितना ज़्यादा आप इन्वॉल्व होगे, आप अपने आप को जितना ज़्यादा प्रूव करना चाहोगे, उतना आप प्रूव हो पाओगे, प्रूफ कर पाओगे। और अगर हाथ में हाथ रख के ये सोच के बैठे रहोगे नहीं कोई value नहीं है, सिर्फ दो डांस डांस करते हैं उनकी value है, सिर्फ लड़कियों का कोलैब ज्वाइन होता है, तो कुछ नहीं कर पाओगे। हार्ड वर्क करना होता है हर एक फील्ड में, और हार्ड वर्क के हार्ड वर्क के मतलब बिना कुछ भी कहीं नहीं मिलता है। वो कहावत सुनिए ना, सोते हुए सिंह के मुंह में शिकार प्रवेश नहीं करता। तो सेम यही चीज़ है गाइस, अपने singing की value आप खुद बनाओ, खुद एक्टिव हो, खुद लाइव करो, खुद पार्टी रूम में जाना शुरू करो और जितना अच्छा हो सके वीडियो कोलैब बनाओ। अरे अच्छे कैसे कहते हो starmaker में सिंगर की value नहीं है? ऐसा नहीं है। जो भले ही छोटी आईडी हो, अगर अच्छा सिंगर गाना गा रहा है तो उसकी बहुत value है। उसके साथ कोलैब, कितने कितने कोलैब ज्वाइन होते हैं। आप यूट्यूब में उसके नाम से सर्च करो, जिस जो भी मान लीजिए वहाँ पे अच्छा गाता है starmaker में, उसके आगे उसकी आईडी के उसके नाम के आगे अगर आप starmaker सर्च करो तो उसके साथ कितने लोग तो खाली यूट्यूब में मिल जाएंगे कोलैब ज्वाइन करें। तो ये कम बड़ी बात है क्या कि अगर आपके साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोग कोलैब ज्वाइन कर रहे हैं, उसको यूट्यूब पे पोस्ट कर रहे हैं, भले ही उनके भी व्यूज़ आए ना हो, डजेंट मैटर, बट वो अपने इतने सारे ज्वाइनिंग हो रही है आपके साथ यूट्यूब पे पोस्ट कर रहे हैं, तो that means आप एक अच्छे सिंगर हो। और ज़रूरी नहीं है कि जो हाईलाइटेड आईडी है यहाँ की वो वो ज़्यादा आपको सर्चिंग में मिले, वो नहीं मिलती है, क्योंकि यहाँ पे मतलब दूसरा पैटर्न है। जो हाईलाइटेड आईडी वगैरह है, जो ब्रॉडकास्टर वगैरह है, उनका वो अलग सीन है, वो गिफ्टिंग वाला सीन है, वो भी मैं कभी आपको तबीयत से मतलब टाइम लेके बताऊँगी। लेकिन आज हमारा जो टॉपिक था वो यही था कि हम अपनी singing को कैसे singing को कैसे मतलब प्रूव कर सकते हैं starmaker में। singing को प्रूव करने का बस दो ही तीन हैं ज़रिए, जो मेरा खुद का experience है। मैं कितनी मतलब कितना ज़्यादा मेरे कितनी प्रॉब्लम होती थी मैं लाइव करने में, आपको मैं बता नहीं सकती, लेकिन मैं डेली लाइव करती थी और एक ही टाइम पे लाइव करती थी, डेली लाइव करती थी। धीरे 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 आपको पता है सबको इंतज़ार होता था कि ये इस टाइम पे आ रही हैं और इनके लाइव में हमें जाना है, और वहाँ से लोग मुझे कितना फॉलो करते थे, कितना फॉलोवर्स मुझे मिल गए थे, और और वहाँ पे अच्छी खासी उस टाइम पे मेरी इमेज बन चुकी थी starmaker में। फिर उसके बाद में मैंने थोड़ा सा क्विट कर दिया था, मेरे पास टाइम नहीं था और भी कुछ ऐसे इशू हो गए थे कि मैंने क्विट कर दिया था, वो भी उसके बारे में भी कभी बताऊंगी। लेकिन फिर मैं पलट करके आई और अभी तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सिंगर की value नहीं है, value हो गई है, बहुत अच्छे अच्छे ऑफिशियल्स बैठे हैं जो कि हम लोग को सेलेक्ट करते हैं। तो गाइज़ ये सब सबसे बड़ी बात, अपनी singing को अगर आपको value बनानी है तो अपने दिमाग से निगेटिविटी निकालनी होगी कि मेरा कुछ नहीं होगा। सबसे पहले दिमाग से निगेटिविटी निकलेगी तो आपकी value हर जगह बनेगी, सिर्फ starmaker में नहीं। अगर आप एक अच्छे परफॉर्मर हो, अच्छे सिंगर हो और आपके दिमाग में निगेटिविटी नहीं चलती है कि मैं ये नहीं कर सकता, आपके दिमाग में अगर ये चलता है मैं ये कर सकता हूँ, मैं ये करके दिखाऊंगा, तो आपको वो करने, काम करने से कोई नहीं रोक सकता। ये बात आपको बिठा लेनी है अपने दिमाग में। तो गाइज़ बस आज का मेरा video यहीं तक था कि अपनी singing का value kaise badhaye। Active होना चालू करिए, जो पॉइंट्स बताए हैं उस पर गौर करिए। मेरे खुद का experience है, मेरे फॉलोअर्स कहाँ सौ दो सौ होते थे और लाइव करने के बाद दो ही तीन मंथ में मेरे फॉलोअर्स जो थे सिक्सटी थाउजेंड क्रॉस कर चुके थे और अभी मेरे कुछ फाइव लाख फॉलोअर्स हैं। तो वो सफ़र जो यहाँ तक का है वो आसान नहीं होता है और आपको जान पहचान बढ़ानी होती है। उस टाइम पे जब मैं आती थी, मैं पार्टी रूम में जाती थी तो वहाँ मतलब पार्टी रूम में ही होता है ना कि नोटिफिकेशन जाता है, तो जिस पार्टी रूम में जाती थी वहाँ पर खुद से बीस तीस आईडी आ जाती थी, मतलब मुझे फॉलो करते और सब मेरे से ही बात करते थे पार्टी रूम में। तो ये सब अच्छा लगता है। अपनी value खुद बनानी पड़ती है, कोई और नहीं बनाता है। तो कुछ लोगों को हो सकता है मेरा video बकवास लगे, वो लोग उल्टी पुल्टे कमेंट भी देंगे, तो वो मेरे लिए कोई मैटर नहीं रखता है। बट जिनको मेरे बातों से उनके लाइफ में कुछ चेंज आता है तो वो मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रखते हैं। तो गाइज़ होप सो कि ये video आपके लिए यूज़फुल होगा। जो पॉइंट्स बताए हैं उस पर ध्यान रखिए आप लोग और अपना बेस्ट दीजिए, आपके साथ ऑलवेज़ अच्छा होगा, आपकी value हर जगह बनेगी जहाँ आप बनाना चाहते हैं। तो होप सो कि ये video आपके कुछ चेंजेस तो लाएगा ही, तो और आपकी जो singing की value है वो भी starmaker में बनेगी, आपकी खुद की मेहनत से, उसमें किसी का हाथ नहीं होगा, ना कोई, कोई किसी का हाथ नहीं होगा, जो कर सकते हो आप ही कर सकते हो, ठीक है। तो thank you so much. और अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसका नाम है Anu's all in one। और ये जो नीचे सबसे मतलब बेल का आइकन दिख रहा है उसको भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे नेक्स्ट video का नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए। Thank you so much, bye, take care.